E digital techniques.
Hello दोस्तों, वेलकम एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज की वीडियो में हम सीखेंगे किस तरह हम अपने gmail आईडी पर recovery email ID और recovery phone number किस तरह ऐड कर सकते हैं और उसको वेरीफाई करने का प्रोसेस क्या होता है, और जिसे अगर आपका पहले से लगा हुआ है recovery email ID या phone number, आप उसको रिप्लेस कैसे कर सकते हैं। उसके लिए क्या है कि आपने अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपने उस आईडी को यहाँ पर लॉगिन करना है जिस आईडी का आप recovery phone number या recovery email ID change करना चाहते हैं। तो उसके बाद आपने उसके लोगो पर यहाँ पर देखें, लोगो पे आपने क्लिक करना है और लोगो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके वो आपके मोबाइल में ईमेल आईडी आ जाएंगे जो आपने पहले से इसमें लॉगिन किए हुए हैं। तो इसके बाद क्या है कि आपने यहाँ पर देखें लिखा हुआ है कि मैनेज योर google account, आपने मैनेज योर google account पे क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह से एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ पर ऊपर स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सिक्योरिटी लिखा हुआ है, तो आपने सिक्योरिटी पे क्लिक कर देना है। सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद आपने स्क्रॉल डाउन नीचे करके जाएंगे तो यहाँ पर देखें कि recovery phone number और recovery email ID लिखा हुआ है। यहाँ पे सबसे पहले हम अपना phone number recovery यहाँ पे डालते हैं। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपसे एक दफ़ा ये password मांगेगा आपकी ईमेल आईडी का, तो आपने यहाँ पर password डाल देना है। password डालने के बाद आपने यहाँ पर इसके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपने recovery phone number वो डालना है जो इस टाइम एक्टिव नंबर आपके पास मौजूद है। मैंने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे लिखने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ और इसी नंबर पे एक एसएमएस आएगा। उस एसएमएस का सिक्स डिजिट्स का कोड हमने फिर इसको वेरीफाई करवाना है। तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद ये पूछ रहे हैं गेट स्टार्टेड, ये हमसे नंबर का एक दफ़ा वेरीफाई करवा रहे हैं। उसके बाद हमने गेट कोड पे हमने क्लिक कर देना है। जिसमें आप जो नंबर दिया है उसके ऊपर जैसे कोड आ जाएगा आपने यहाँ पे इस पर कोड डालना है। उसके बाद वेरीफाई पे आपने क्लिक कर देना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका नंबर जो है वो ऐड हो चुका है। हम लोग इसको एक दफ़ा बैक पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम जाकर देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर नंबर ऐड हो चुका हुआ है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर अपने recovery email ID को ऐड करते हैं। तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ। एक बार फिर आपसे ये password पूछेगा, आपने यहाँ पर अपना उसी ईमेल आईडी का दोबारा से फिर password डाल देना है। password डालने के बाद दोबारा से फिर आपने नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर सिंपली अपने वो ईमेल आईडी लिखना है जो भी आप जिसको recovery करना चाहते हैं। वो आपकी वालदा का भी हो सकता है, भाई बहन या आपका खुद का ही कोई दूसरा ईमेल आईडी हो सकता है। आपने यहाँ पर वो ईमेल आईडी डाल देना है। यहाँ पे मैंने यहाँ पर अपना ईमेल आईडी लिख दिया है और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके उसी ईमेल आईडी पर एक ईमेल गई होगी, उस पर सिक्स डिजिट्स का एक कोड होगा। आपने सिंपली वहाँ से कॉपी करके या वहाँ से आपने यहाँ पर वो कोड लिखना है। तो मैं वो कोड यहाँ पे लिखता हूँ।
आपने उस email आईडी से जो आपने वेरिफिकेशन के लिए email आईडी दिया था, उस email आईडी पे जो password आया है वो आपने वो यहाँ पर लिखने के बाद वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप इसको बाद यहाँ पे एरो का निशान बना है, इसे करके आप recovery, इसको recovery के साथ जो एरो है उस पर क्लिक करने के बाद आप वापस फिर रिवर्स आ जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा email आईडी और हमारा यहाँ पर phone number वेरीफाई हो चुका हुआ है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।